दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको ऐसी Motivationalstory बताने जा रहा हूं जिसे पढ़ने के बाद आपकी ऊर्जा पहले जैसी नहीं रहेगी। तो चलिए बिना समय गंवाए Motivationalstory को शुरू करते हैं। हरीश नाम का एक लड़का था, उसको दौड़ने का बहुत शौक था, लेकिन वह कई मैराथन में हिस्सा ले चुका था, परंतु किसी भी रेस में वह जीता नहीं था। एक दिन ठान लिया कि चाहे कुछ भी हो जाए वह रेस पूरी जरूर करेगा। अब रेस शुरू हुई। हरीश ने भी दौड़ना शुरू किया। धीरे धीरे सारे धावक आगे निकलते रहे, मगर अब हरीश थक गया था। वह रुक गया। फिर खुद से बोला, अगर मैं दौड़ नहीं सकता तो कम से कम धीरे धीरे चल तो सकता हूं। उसने ऐसा ही किया। वह धीरे धीरे चलने लगा, मगर वह आगे जरूर बढ़ रहा था। अब वह बहुत ज्यादा थक गया था और नीचे गिर पड़ा। उसने खुद को बोला कि वह कैसे भी करके आज दौड़ पूरी जरूर करेगा। वह जिद करके वापस उठा और लड़खड़ाते हुए आगे बढ़ने लगा और अंततः वह रेस पूरी कर लिया। माना कि वह रेस हार चुका था, लेकिन आज उसका विश्वास चरम पर था, क्योंकि आज से पहले वह रेस को कभी पूरा नहीं कर पाया था। वह जमीन पर पड़ा हुआ था। उसके पैरों की मांसपेशियां में खिंचाव आ चुका था, लेकिन आज वह बहुत खुश था, क्योंकि आज वह हार कर भी जीता था। दोस्तों, हम भी तो इसी तरह की गलती करते हैं। life में कभी भी अगर कोई परेशानी होती है तो उस काम को नहीं करते, छोड़ देते हैं। अगर आप एक student हैं, हर रोज दस घंटे की पढ़ाई करते हो और किसी दिन कोई परेशानी की वजह से आप पढ़ाई नहीं करते हो, मगर आपको भले ही पांच घंटा मिले, पढ़ना जरूर चाहिए। हरीश की कहानी से हमें सीखने को मिलता है कि अगर हम लगातार आगे बढ़ते रहें तो एक एक न एक दिन हम हार कर भी जीत जाएंगे। छोटे छोटे कदम बढ़ाते जाओ और आगे बढ़ते जाओ, यही सफलता का नियम है। अगर आपको ये Motivationalstory अच्छी लगी हो तो comment के माध्यम से हमें जरूर बताएं।